दोस्तों, बिहार में अब राशन कार्ड, जातीय आवासीय आय और ओबीसी और बहुत सारी ऐसी सर्विस लमसम आपको छियासठ सेवाएँ जो है आपको एक ही वेबसाइट पे ऑनलाइन आवेदन करने को मिल जाएगा। वेबसाइट जो है चालू कर दी गई है। मैं पुराने वेबसाइट rtps की बात नहीं कर रहा हूँ, एक नई वेबसाइट बिहार सरकार की तरफ से चालू की गई है। उस पर आपको ई डिस्ट्रिक्ट सर्विस जैसा ही आपको सारी सुविधा इस पे आपको मिलने वाली है और खुद से आप अप्लाई कर पाएंगे और घर बैठे ही आप अपना जातीय आवासीय ओबीसी, चाहे वो आपका अनुमंडल लेवल पे हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो, चाहे ब्लॉक लेवल पे हो, आप तीनों लेवल का जो प्रमाण पत्र है वो आप एक ही जगह से आवेदन कर पाएंगे। तो किस तरीके से कर पाएंगे, कैसे कर पाएंगे, तो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में विस्तार से देने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको इसी तरीके की वीडियो की अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन बटन भी दबा दे ताकि इसी तरीके की वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा दूं कि आज के पेपर में ही आपको इसके बारे में जो है जानकारी दी गई है। इससे पहले भी जो है ये सेवा चालू की गई, लेकिन कुछ खामियों की वजह से इस सेवा को बंद कर दी गई थी और इस लॉकडाउन यानी कि इस महामारी के समय में जो है एक दूसरे से संपर्क में ना आने की वजह से जो है ऑनलाइन को ज्यादा और बढ़ावा दिया जा रहा है, इसीलिए इसे दोबारा से जो है सक्रिय किया गया है और कुछ सेवाएं जो है अभी चालू की गई है। तो मैं आपको बारी-बारी से सारी जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे rtps के सभी सेवाएं अब एक ही वेबसाइट पर मिलेगी। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं rtps में शामिल अलग-अलग विभागों की सभी छियासठ सेवाएं एक ही वेबसाइट पर एक साथ आ जाएगी। तो यहाँ पे आवेदन करने में काफी अच्छी सुविधा होगी और इसमें बताया जैसा जा रहा है कि कम इंटरनेट स्पीड पर भी आपका इस पे अच्छा काम होगा। जैसा कि पहले होता था कि स्पीड कम हो जाने के बाद हम अपना rtps पे काम नहीं कर पाते थे, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा। इसमें आपकी नेट स्पीड कम भी होगी तो आप अपने मोबाइल या अपने सिस्टम से इससे बहुत अच्छे तरीके से इसमें कोई कठिनाई नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे जो फिलहाल मैं आपको चलूं लेकर के पुराने वेबसाइट पे, जैसा कि आपको ये वेबसाइट याद ही होगा कि आप इस पे जो है पहले जातीय आवासीय आय और इस पे आवेदन किया करते थे, लेकिन अब इसको जो है फिलहाल ये भी काम कर रहा है, ऐसा नहीं कि ये बंद हो गया है, ये भी आपका काम कर रहा है अभी, लेकिन इसके जगह पे एक नया वेबसाइट दे दिया गया है। तो वो कौन सा वेबसाइट है, चलिए हम वो भी जान लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं ये नई वेबसाइट है rtps एंड अदर सर्विस। तो यहाँ पे ई डिस्ट्रिक्ट के तौर पे ही आपको सारी सेवाएं दी जाएगी और इसमें आपको आईडी पासवर्ड एक बनाना होता है, तो वो कैसे बनाना होगा सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख, देख सकते हैं यहाँ पे हम rtps वाले कॉलम में आ गए हैं। इस कॉलम में आएंगे तो rtps रिलेटेड जो भी सेवाएं हैं वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सामान्य प्रशासन विभाग की आवासीय जातीय एवं आय प्रमाण पत्र की सेवाएं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे प्लस पे और देखेंगे कि यहाँ पे हमें देखने को मिल गया है। तो यहाँ पे हम आवासीय पे क्लिक कर लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ब्लॉक लेवल पे आपको देखने को मिल रहा है, अनुमंडल और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। ये तीनों लेवल का आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ तीनों लेवल से आप आवेदन कर सकते हैं। चलिए हम एक पे क्लिक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है सर्विस सर्विस जो है खुल चुकी है और यहाँ पे आप आवेदन कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं आपको इसमें कुछ ज्यादा जानकारी नहीं मांगा जा रहा है। इसमें कहीं भी आपको जो है rtps में क्या था, हमको आधार के जरिए जो है ओटीपी देना पड़ता था, लेकिन बहुत ऐसे आधार कार्ड हैं जिसमें मोबाइल नंबर एक्टिव ना होने के कारण हम जो है ओटीपी नहीं दे पाते थे। लेकिन इसमें जो है आपको ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा, ये आपको जनरली भरना होगा और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको इसमें अटैच करने होंगे। ठीक है, इसी तरीके से इसको आप आवेदन कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। उसी प्रकार से आप जाति भी चेक कर सकते हैं यहाँ पर। चलिए हम जाति को भी खोल के देख लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ये भी खुल रहा है। तो इसी तरीके से जो है आप खोल सकते हैं। यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं क्रीमी लेयर यहाँ प्रमाण पत्र, इसको भी यहाँ से आप जो है खोल करके जो है आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास पहले से कोई बना हुआ है सर्टिफिकेट तो बहुत जल्द ही आपको यहाँ पे इशू कर दिया जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पे यस कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको पहले का जो सर्टिफिकेट नंबर होगा वो आपको यहाँ पे जो है मांगा जाता है। ठीक है, और बहुत सारी ऐसी सेवाएं हैं जो इसमें चालू होने वाली है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे समाज कल्याण विभाग की सामाजिक सुरक्षा योजनाओं की सेवाएं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे कुछ कुछ इसमें जो है अभी लाइव नहीं हुआ है, कुछ लाइव हो गया है। तो यहाँ पे जो है आपको देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री वृद्धा पेंशन योजना का लाइव नहीं किया गया है, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए जो है यहाँ पे लाइव कर दिया गया है। देखेंगे तो देख सकते हैं ये खुल जाता है। यहाँ पे आपको जो है एक सेल्फ रजिस्ट्रेशन करना होता है, तो वो आप करना होगा। तो सारी जानकारी हम आपको वीडियो के लास्ट तक दे देंगे कि किस तरीके से करना होगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे जैसे कि आप राशन कार्ड की बात कर लें तो यहाँ पे देख सकते हैं राशन कार्ड भी बहुत जल्दी आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो ये कमिंग सून में है, जैसे कि देख सकते हैं आने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जमीन संबंधित भी है और यहाँ पे आपको श्रम संसाधन विभाग यानी कि मजदूर संबंधित जो भी सेवाएं होती है वो आपको इस पोर्टल में मिल रहा है। लमसम इस पे आपको मैं बता दूं कि कम से कम आपको जितने भी ऑनलाइन सर्विसेज यानी कि आवेदन की जाती है सारी सेवाएं आपको इस वेबसाइट पे धीरे धीरे उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो अभी जो फिलहाल है आपको rtps रिलेटेड जितनी सर्विस है वो जो है एक्टिव कर दिया गया है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरीके से आपको इस पे कर लेना होगा। अगर आपको यूजर आईडी पासवर्ड बनाना है, किस तरीके से बनाना है और कैसे आवेदन करना है, सारी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में देने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको इसी तरीके की वीडियो की अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं किसी अगले टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।